हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। सरकारी शिक्षक भर्ती 2024 परमानेंट वैकेंसी, जिसमें salary 65,000 per month level 12 के अकॉर्डिंग सैलरी रहने वाली है। B.Ed D.Ed वाले कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं मास्टर डिग्री के साथ में। ctet या टेट की इसमें ज़रूरत नहीं है, सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल अलाउ किए गए हैं। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ दिखा दूँ कि वेतन जो है पे मैट्रिक्स लेवल 12 के अकॉर्डिंग रहने वाला है। तो 65,000, 68,000 तक जो है सैलरी इसमें बनेगी। आयु सीमा 21 से लेकर 40 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता जो है वो क्या चाहिए वो मैं आप लोगों को सबसे पहले बता देती हूँ। शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट आप हों, साथ में आपके पास जो है डिग्री या डिप्लोमा एजुकेशन में, यानी कि B.Ed, D.Ed, D.El.Ed, BTC, ठीक है, अगर आपने मास्टर डिग्री के साथ में किया है तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। अब चलिए देख लेते हैं वैकेंसी। आरपीएससी अजमेर राजस्थान से वैकेंसी है। 25/10/2024 को विस्तृत विज्ञापन जारी किया गया है। यहाँ पर कुल 24 विषयों में वैकेंसी है। पहले भी जो है वीडियो बनाया जा चुका है। अगर आप यहाँ पर इंटरेस्टेड हैं, अगर कोई कैंडिडेट नया है जिनको नहीं पता है वैकेंसी सरकारी नौकरी की है, परमानेंट वैकेंसी है, तो वैकेंसी जो कि राजस्थान से जारी की गई है, जिसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। कुल 24 विषयों में वैकेंसी है। इसमें सब्जेक्ट आप देख लें, पहले भी वीडियो बनाया जा चुका है। जो भी नए कैंडिडेट हैं जिनको नहीं पता है कि परमानेंट वैकेंसी सरकारी नौकरी की, तो इसमें जो है सब्जेक्ट है Hindi, English, Sanskrit, Rajasthani, Punjabi, Urdu, history, political science, geography, economics. यहाँ पर जो है कितनी वैकेंसी हैं, तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पर दिखाई गई हैं। सब्जेक्ट आप देख लें, इकोनॉमिक्स है, सोशियोलॉजी है, home science, chemistry, physics, maths, biology, commerce, drawing, music, physical education, coach है, रेसलिंग, खो खो, हॉकी और फुटबॉल। तो ये सभी विषय हैं। अगर आपने इन विषयों में मास्टर डिग्री हासिल की है, साथ में आपने एजुकेशन में डिप्लोमा या डिग्री हासिल किया है, तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा में छूट जो कि राजस्थान के कैंडिडेट को ही जो है रहने वाली है। जो भी पुरुष अभ्यर्थी हैं, एससी, एसटी, अति पिछड़ा वर्ग, ईडब्ल्यूएस के, तो उनको 5 साल की छूट रहेगी। जो महिला वर्ग है उनको 10 साल की रहेगी। आयु में छूट जो है केवल राजस्थान के कैंडिडेट को ही मिलने वाली है। सामान्य वर्ग की महिला को भी छूट दी गई है 5 वर्ष की, ठीक है। तो यहाँ पर कम से कम जो है यहाँ पर 21 से लेकर 40 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा में छूट जो है मैंने आपको बता दी है।
45 ईयर तक की महिला कैंडिडेट चाहे किसी भी राज्य की हैं, जनरल कैटेगरी की, आवेदन कर सकती हैं। आवेदन की जो लास्ट डेट है, काफ़ी समय है, 4 दिसंबर 2024 तक जो है आप लोग आवेदन कर पाएंगे। अब जो है यहाँ पर आप देखें कि जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं और अति पिछड़ा वर्ग और पिछड़ा वर्ग के क्रिमिनल अभ्यर्थी हैं, उनकी छः सौ रुपये फ़ीस है। और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रिमिलियर, इनकी जो है आवेदन शुल्क फोर हंड्रेड रुपीज़ है। आर्थिक रूप से कमज़ोर या शहरिया क्षेत्र के जो अभ्यर्थी हैं उनकी फोर हंड्रेड रुपीज़ है और दिव्यांगजन का भी जो है फोर हंड्रेड रुपीज़ आवेदन शुल्क लगेगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, राजस्थान लोक सेवा आयोग, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन। यहाँ पर न्यूज़ एंड इवेंट सेक्शन में आप लोगों को नोटिफिकेशन चेक करने के लिए देखना है। यहाँ पर देखें डेट 25 अक्टूबर 2024, एडवर्टीजमेंट नंबर है 19, पद है स्कूल लेक्चरर का। तो इस पर क्लिक कर लेंगे, ये पूरा नोटिफिकेशन आपके सामने आएगा। इसे आपको अच्छे से जो है रीड करना है और उसके बाद आप लोग अप्लाई कर सकते हैं।